Hello everyone, welcome back to ssc mathon ask your doubt series का सेकेंड सीरीज़ है ये। आ, आपको क्वेश्चन अगर डाउट में है तो कहाँ पे भेजना है? Exam portal ssc mathon at the rate of Gmail dot com, ये है ईमेल आईडी। और ये आप एक काम कर सकते हो, जितना आपका डाउट है भेजने से पहले एक बार चेक कर लेना कि ssc mathon पे उसी का सिमिलर वीडियो है कि नहीं। एक बार यूट्यूब में आप सर्च ऑप्शन में जाना, वहाँ पे जाके आपका क्वेश्चन पुट करने के बाद ssc mathon लिखना, आपको चला आएगा सॉल्यूशन अगर दिया हुआ है तो, ठीक है। और एक चीज़, जब क्वेश्चन आप भेजोगे तो याद रखना कि सिमिलर टाइप का क्वेश्चंस एक से ज़्यादा ना भेजे, उससे क्या दिक्कत होता है, उससे शॉर्ट लिस्ट करने में दिक्कत होता है, उतना टाइम नहीं होता है, ठीक है सर। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्या दिया हुआ है। A and B can complete a task together in 35 days if A works alone and completes five बटा six of the work and then leaves the rest for B to do her by herself. It takes a total 70 days to complete the work. How many days would it take A, the more efficient among the duo, among हो जाएगा ये, among the duo to complete the entire work by oneself. क्या बोला गया, A और B एक साथ कोई काम करता है 35 दिनों में, ठीक है, यहाँ तक सही है, आपके डाउट क्लियर है। अच्छा, A कितना दिन में कंप्लीट करता है सर? A ऐसा कोई नहीं दिया हुआ है। ए क्या दिया हुआ है सर? ए पाँच बटा छः कंप्लीट करके छोड़ दिया, बी बाकी कंप्लीट किया, बी कितना किया सर? एक बटा छः। अब देखो एक चीज़ बताया गया है कि यहाँ से आपको निकालना है, देख के ही पता चल जा रहा है कि आपके पास ओरिजिनली एक ही इक्वेशन है और एक ही वेरिएबल है। अब कैसे बता दिए एक ही वेरिएबल, देखो हम लोग करते हैं ए, ए एक्स दिन में करता है, या फिर बोल सकते हो दो इक्वेशन दो वेरिएबल मिल रहा है। ए एक्स दिन में करता है कंप्लीट, बी करता है वाई दिन में कंप्लीट। तो दोनों ने मिलकर अगर कोई काम कर रहा है तो कितना दिन में करेगा सर? एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई दिन में, ठीक है, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। अब देखो एक चीज़ क्या बोला गया है, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई बराबर क्या दिया हुआ है सर? हमें 35 दिया हुआ है, तो एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई बराबर 35। तो यहाँ से क्या आ जा रहा है, X Y equals to thirty five X plus thirty five Y, ठीक है, ये एक नंबर इक्वेशन है। अब इसको ना छोटा छोटा करके लिख लेते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, लग ही रहा है देख के। Thirty five x plus thirty five Y, ये एक ही नंबर का इक्वेशन है, ठीक है। अब देखो और दूसरा क्या चीज़ है, ए पाँच बटा छः पार्ट कंप्लीट करता है, मतलब कितना दिन लगाता है sir? Five x by six plus B कितना दिन लगाता है सर? वन बाई सिक्स पार्ट करता है, मतलब one by six into Y, तो वाई दिन में करता है टोटल वन पार्ट, ठीक है, Y by six equals to कितना दिन में कंप्लीट हुआ सर? सेवेंटी डेज में। तो चलो लिखते हैं सेवेंटी, यहाँ से फाइव एक्स प्लस वाई बराबर कितना आ रहा है, सात छः बयालीस, फोर ट्वेंटी, तो Y equals to sir four two zero minus five x, ठीक है। क्या हम लोग इस वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन में पुट कर सकते हैं? हाँ सर कर सकते हैं। तो करते हैं, देखते हैं क्या होता है। Sir thirty five x plus thirty five Y के जगह पे लिखते हैं thirty five into four two zero minus five x Equals to x plus x into y, तो एक्स इंटू वाई के value four two zero minus five x, ठीक है सर। सर यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, three thirty five x plus thirty five into four two zero हम लोग लिख कर रख देते हैं, माइनस पैंतीस पाँच कितना होता है, पाँच तीन पंद्रह, पाँच पाँच पच्चीस, तो one seventy five x minus four twenty x plus five x square बराबर ज़ीरो। और क्या मिलेगा सर यहाँ से, सर यहाँ से देखो हिसाब करते हैं सर, यहाँ पे x square five x square लिख लेते हैं, माइनस कितना आ रहा है एक सौ पचहत्तर माइनस इधर तीस मतलब एक सौ चालीस, एक सौ चालीस इसके साथ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सर पाँच सौ साठ, माइनस पाँच सौ साठ एक्स प्लस पैंतीस into four twenty equals to zero. तो सर यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच दो दस, एक सौ बारह एक्स प्लस पैंतीस और इधर कितना और पाँच सात पैंतीस, सात सात चल जाएगा, सात चार अट्ठाईस, सात दो चौदह, मतलब two nine four zero equals to zero. अब टू नाइन फोर जीरो को ऐसे दो पार्ट में डिवाइड करना है, जिसके कारण हमें मिल जाएगा एक सौ बारह। तो दो से दो एकम दो, दो चार आठ, एकम नौ, दो सात चौदह, चौदह सौ सत्तर, सात से सात दो चौदह, एकम दस, सात तीन इक्कीस, तीस, तीस से दो पंद्रह तीस, पाँच तिया पंद्रह, ठीक है। अब कितना हो जा रहा है सर, पाँच दो दस, सात सत्तर, सात तीन इक्कीस, दो बयालीस। तो क्या करते हैं, दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, तो x square minus seventy x minus forty two x एक plus two nine four zero equals to zero. तो यहाँ से एक्स माइनस सेवेंटी एक फैक्टर आ जा रहा है और एक माइनस फोर्टी टू वाला, तो x minus forty two equals to zero. एक चीज़ देखना, यहाँ पे दिया हुआ है how many days would it A take, would it take A, A कितना दिन लगाएगा। The more efficient among the duo, मतलब ए एफिशिएंसी ज़्यादा है, तो ए का एफिशिएंसी अगर ज़्यादा है तो कम दिन लगेगा। तो यहाँ से एक्स का दो वैल्यू आ रहा है, एक्स बराबर सेवेंटी एक, एक्स बराबर फोर्टी एक, तो जिसका फोर्टी टू एक, तो जिसका वैल्यू कम है, जो वाला वैल्यू कम है वही हम लोग लेंगे फोर्टी टू। तो option number two is the correct answer. लेकिन सर ये कोई एश्योरिटी नहीं है कि फोर्टी टू ही होगा, अगर सेवेंटी रहता तो हमें वाई को चेक करना पड़ता, ठीक है, हमें वाई को चेक करना पड़ता कि ऐसा नहीं कि सेवेंटी से ज़्यादा नहीं हो रहा है, सेवेंटी भी ऑप्शन में रहता तब डाउट में आप पड़ जाते हैं। आप यहाँ से आप डायरेक्ट बोल सकते हो कि फोर्टी टू आंसर है। इसी टाइप का अगर बाकी क्वेश्चन आपको कोई डाउट हो रहा है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है, कहाँ पे आपको डाउट हो रहा है। ओके सर, चलो thank you, bye bye, stay tuned for the next class.